नमस्ते बच्चों, मैं आपका Hindi teacher Adarsh senior secondary school Khai shergarh से। पिछली वाली वीडियो में हमने किया था संधि के बारे में और उसका पहला पॉइंट किया था दीर्घ संधि। आज करेंगे दूसरा पॉइंट गुण संधि। गुण संधि यदि ए और आ के बाद ई, बड़ी ई, छोटा उ, बड़ा उ और री स्वर आए तो दोनों के मिलने से क्रमशः ए, ओ और आर हो जाते हैं। दोबारा रिपीट करेंगे। गुण संधि यदि ए और आ के बाद छोटी ई, बड़ी ई, छोटा उ, बड़ा उ और री स्वर आए तो दोनों के मिलने से क्रमशः ए, ओ और आर हो जाते हैं। जैसे ए प्लस ई तो ए बन जाता है। जैसे यहाँ देखेंगे बच्चों, नर प्लस इंदर नरेंद्र, सुर प्लस इंदर सुरेंद्र। यहाँ ए रे में ए की आवाज़ और यहाँ छोटी ई लगी हुई है तो यहाँ ए और छोटी ई रलकर ए हो जाते हैं। इसलिए नर प्लस इंदर नरिंदर, सुर प्लस इंदर सुरेंदर। अब आगे ए प्लस बड़ी ई फिर भी ए बन जाती है। परम प्लस ईश्वर परमेश्वर, कमल प्लस ईश कमलेश। दोबारा रिपीट करेंगे, परम प्लस ईश्वर परमेश्वर, कमल प्लस ईश कमलेश। आगे आ प्लस छोटी ई और ए हो जाता है। रमा प्लस इंदर रमेंदर, महा प्लस इंदर महेंदर। यहाँ आ और प्लस ई अगर आ, इनकी ध्वनि हो तो ए हो जाता है। जैसे रमा आ की आवाज़ आ रही है, यहाँ छोटी ई लगी हुई है तो क्या बन जाएगा रमेंदर। महा प्लस इंदर महेंदर। आगे ए प्लस उ तो क्या बन जाता है ओ।
वीर प्लस उचित, वीरोचित। पर प्लस उपकार, परो उपकार। दोबारा रिपीट करेंगे। वीर प्लस उचित, वीरोचित। पर प्लस उपकार, परोपकार। ए प्लस बड़ा उ भी ओ हो जाता है। सूर्य प्लस ऊर्जा, सूर्य ऊर्जा। जल प्लस उर्मी, जलोर्मी। दोबारा रिपीट करेंगे। सूर्य प्लस ऊर्जा, सूर्य ऊर्जा। जल प्लस उर्मी, जलोर्मी। आगे आ प्लस छोटा उ फिर भी ओ हो जाता है। महा प्लस उत्सव, महोत्सव। गंगा प्लस उदक, गंगोदक। दोबारा रिपीट करेंगे बच्चों। महा प्लस उत्सव, महोत्सव। गंगा प्लस उदक, गंगोदक। आगे आ प्लस बड़ा उ क्या बन जाता है? ओ। द्या प्लस उर्मी, द्योर्मी। आगे ए प्लस री, ए प्लस री तो अर हो जाता है, अर बन जाता है। देव प्लस ऋषि, देव ऋषि। सप्त प्लस ऋषि, सप्तऋषि। दोबारा रिपीट करेंगे। ए प्लस री क्या हो जाता है? अर। अब देव, इस वै में, इस वै का जो वै है इसका लास्ट ए की आवाज़ आ रही है और यहाँ री की लगी हुई है और दोनों मिलकर क्या होता है? देवऋषि। सप्त, यहाँ तय में ए की आवाज़ और प्लस में री की है, री लगी हुई है तो क्या हो जाता है? सप्त ऋषि। तो बेटा बेटा ये था हमारा आज का टॉपिक। हम धीरे धीरे इसको आगे करेंगे क्योंकि ये थोड़ा सा ध्यान से अच्छी तरह समझने की बात है। अगर धीरे धीरे करेंगे तो पूरी तरह ये टॉपिक समझ में आ जाएगा। तो आज का हमारा इतनी था और कल वाली वीडियो में इसका नेक्स्ट भाग करेंगे। Thank you.